आइए बच्चों, अब हम पढ़ेंगे समास का तीसरा भेद। अभी तक हमने पढ़ा है अव्ययी भाव समास और तत्पुरुष समास। अब हम पढ़ेंगे समास का तीसरा भेद, कर्मधारय समास। अब देखिए कर्मधारय समास की परिभाषा। जिन समस्त पदों का पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य हो। विशेषण का अध्याय आपने पढ़ा है, आप सबको पता है विशेषण किसे कहते हैं और विशेष्य किसे कहते हैं। तो समस्त पदों में समास में दो पद होते हैं, पूर्व पद और उत्तर पद। तो पूर्व पद विशेषण हो और उत्तर पद विशेष्य हो, अथवा एक पद उपमान और दूसरा पद उपमेय होता है, उसे कर्मधारय समास कहते हैं। आइए अब देखते हैं कर्मधारय समास के उदाहरण। नील कमल, नीला है जो कमल। पीतांबर, पीला है जो अंबर। तो इनके विग्रह में बीच में क्या आया? है जो। आगे उदाहरण देखिए, मुख चंद्र, मुख रूपी चंद्रमा। कर कमल, कर रूपी कमल। इन दोनों शब्दों के विग्रह के बीच में क्या आया? रूपी। अब देखिए तीसरा उदाहरण, चंद्रमुख, चंद्रमा के समान मुख। कनक लता, कनक के समान लता। तो कर्मधारय समास में विग्रह करते समय विग्रह चिन्ह होता है है जो रूपी के समान। अब हम पढ़ते हैं समास का अन्य भेद, द्वंद्व समास। द्वंद्व समास की क्या परिभाषा होती है, क्या पहचान होती है और विग्रह करते समय किन शब्दों का प्रयोग किया जाता है। द्वंद्व समास की परिभाषा। जिन समस्त पदों में दोनों पद प्रधान हों, पूर्व पद भी प्रधान हो और उत्तर पद भी प्रधान हो, तथा विग्रह करते समय बीच में और, तथा, एवं, या, अथवा इनमें से किसी एक शब्द का प्रयोग हो, उसे द्वंद्व समास कहते हैं। आइए अब देखते हैं द्वंद्व समास के उदाहरण। द्वंद्व समास में मैंने बताया था आपको कि दोनों पद प्रधान होते हैं। देखिए, रात दिन, रात और दिन, हानि लाभ, हानि या लाभ, स्वर्ग नर्क, स्वर्ग या नर्क, धर्माधर्म, धर्म या अधर्म। अंतिम उदाहरण देखिए, धर्माधर्म, इसमें संधि की गई है दोनों शब्दों की, धर्म और अधर्म की।